नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes, आपके साथ मैं हूं अंकिता। हिंदू मान्यता के अनुसार पति और पत्नी का रिश्ता एक जन्म का नहीं बल्कि सात जन्मों का रिश्ता माना गया है। कोलकाता में अटूट प्रेम की एक ऐसी ही मिसाल देखने को मिली है, जहां पर एक पति अपनी पत्नी की मौत के बाद उसके स्टैच्यू के साथ रह रहा है। कहते हैं ना कि जीवन के आखिरी पड़ाव में पति और पत्नी ही रह जाते हैं जो एक दूसरे का साथ देते हैं, लेकिन अगर इन दोनों में से किसी एक की भी मृत्यु हो जाए तो एक के लिए जीवन काटना बेहद मुश्किल हो जाता है। कोलकाता के पैंसठ साल के तपस शांडिल्य ने कोरोना की दूसरी लहर में पत्नी इंद्राणी को खो दिया था। इसके बाद उन्होंने अपनी पत्नी का सिलिकॉन का स्टैच्यू बनवाया। इसके लिए उन्होंने पूरे ढाई लाख रुपए खर्च कर दिए। तपस इस स्टैच्यू का अपनी पत्नी की तरह ही ख्याल रखते हैं, रोज उन्हें तैयार करते हैं, सोने के गहने पहनाते हैं और उनसे घंटों अपने दिल की बात भी किया करते हैं। यही वजह है तपस का पत्नी को लेकर प्यार और उनकी मूर्ति की हर कोई चर्चा कर रहा है। तपस शहर के केखाली इलाके में रहते हैं और एक रिटायर केंद्रीय कर्मचारी हैं। दरअसल दस साल पहले वो अपनी पत्नी के साथ मायापुर के इस्कॉन मंदिर गए थे, जहां पर उन्होंने ऐसी भक्ति वेदांत स्वामी की सजीव प्रतिमा देखी, जिसे देखकर उनकी पत्नी इंद्राणी ने तपस से मजाक में कहा था कि जब मेरी मौत हो जाए तो उसके बाद मेरी भी प्रतिमा बनवा लेना। तपस ने तभी सोच लिया था कि अगर मेरे जिंदा रहते ऐसा हुआ तो मैं इंद्राणी की ये इच्छा जरूर पूरी करूंगा। चार मई दो हज़ार इक्कीस को कोरोना की दूसरी लहर की चपेट में आकर उनकी पत्नी की मौत हो गई। इसके बाद तपस ने मूर्तिकार सुब्रीमल दास से पत्नी की सिलिकॉन की मूर्ति बनवाई। करीब छह महीने में ढाई लाख रुपए खर्च कर इंद्राणी की मूर्ति बनकर तैयार हो गई। इस मूर्ति का वजन तीस किलो है। इस मूर्ति को देखकर ये पता लगाना बेहद मुश्किल है कि क्या वाकई ये मूर्ति है या कोई जिंदा इंसान। हालांकि परिवार के लोग इसके खिलाफ थे, लेकिन तपस की जिद के आगे उन्हें झुकना पड़ा। अब तपस अपना समय इंद्राणी की मूर्ति के साथ ही व्यतीत कर रहे हैं। इस अनोखे प्रेम को लेकर आपकी क्या राय है, जरूर बताइए। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।